बच्चों, मैं आप लोगों से जो बात कर रहा हूँ that is question number nineteen of the book T S Grewal, chapter is admission of a partner. Question में कुछ इन्फॉर्मेशन इस तरह से दे रखी है कि आपको दो partner दे रखे हैं, गोल्ड और सिल्वर, जिनका पुराना रेशियो टू टू फाइव है। उन्होंने कॉपर को नया partner बनाया वन फोर्थ शेयर के लिए। वो फिर fourteen thousand premium for goodwill लेकर आया। आपसे दो चीज़ें मांगी गई हैं क्वेश्चन में, एक तो नया रेशियो मांगा गया है और जनरल एंट्रीज मांगी गई हैं, यानी ये पूछा गया है कि भाई कितना प्रीमियम किसको मिलेगा। तो रही बात newratio निकालने की, तो newratio निकालना आसान है इसमें। ये सबसे पहली टाइप होती है जहाँ totalshare वन माना जाता है, वन में से नए partner शेयर हटा दिया जाता है और Remainingshare को पुराने पार्टनर्स के पुराने रेशियो में बांट देते हैं। ठीक है बच्चों, जैसे यहाँ देख सकते हैं आप कि गोल्ड का नया शेयर आ गया six by twenty eight, silver का नया शेयर आ गया फिफ्टीन बाई ट्वेंटी एट और कॉपर का नया शेयर जो वन बाई फोर है उसे लिख सकते हैं सेवन बाई ट्वेंटी एट। Clear बच्चों? तो नया रेशियो सिक्स फिफ्टीन सेवन। और ऐसी टाइप में partner पुराने रेशियो में ही सेक्रीफाइस करते हैं तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालेंगे तो भी टू टू फाइव आएगा, नहीं तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब बात करते हैं जर्नल एंट्रीज़ की। तो देखिए जो पहले एंट्री बनेगी वो तो प्रीमियम लाने की बनेगी। जब प्रीमियम आएगा तो बैंक का पैसा बढ़ेगा, इसलिए बैंक डेबिट हो गया और प्रीमियम बढ़ने से क्रेडिट होता है। फोर्टीन थाउजेंड फोर्टीन थाउजेंड से एंट्री बन गई। जब इस प्रीमियम को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अमंग द पार्टनर्स तो premium for goodwill account debit हो जाएगा और गोल्ड और सिल्वर के अकाउंट क्रेडिट हो जाएंगे इन their sacrificing ratio जो ओल्ड रेशियो के बराबर ही है। फोर थाउजेंड गोल्ड को मिल जाएगा, टेन थाउजेंड सिल्वर को मिल जाएगा और इस तरह से ही ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा बच्चों। सिंपल से क्वेश्चन था, स्टार्टिंग क्वेश्चन था, इसमें प्रीमियम लाने और बांटने की एंट्री करनी थी और साथ साथ बस नया रेशियो निकालना था। बात कर लें बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की, तो इसमें विमल और निर्मल जो हैं वो थ्री टू टू के रेशियो के partner हैं। अब एक नया partner आया कैलाश। विमल ने अपने शेयर का वन फिफ्थ और निर्मल ने अपने शेयर का टू फिफ्थ कैलाश के लिए सेक्रीफाइस किया। तो दोनों के अपने अपने शेयर्स का तो वन फिफ्थ और टू फिफ्थ निकाल लिया, जो कि आया थ्री बाई ट्वेंटी फाइव और फोर बाई ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो इनके सेक्रीफाइस थ्री बाई ट्वेंटी फाइव और फोर बाई ट्वेंटी फाइव निकल कर आए। जिससे आप ये भी कह सकते हैं कि कैलाश का शेयर सेवन बाई ट्वेंटी फाइव होगा, क्योंकि जो इन्होंने सेक्रीफाइस किया वो कैलाश को ही मिला। और रही बात इनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो वो थ्री टू फोर हो गया। ठीक है बच्चों, अब रही बात विमल के नए शेयर की, तो थ्री बाई फाइव में से three by twenty five minus करिए, बचेगा ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फाइव। निर्मल के नए शेयर की तो टू बाई फाइव में से फोर बाई ट्वेंटी फाइव माइनस करिए, सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव। कैलाश के नए शेयर की तो जो उन्होंने दिया था थ्री बाई ट्वेंटी फाइव और फोर बाई ट्वेंटी फाइव ने जोड़ लिया, तो इस तरह से कैलाश का नया शेयर आ गया सेवन बाई ट्वेंटी फाइव और नया रेशियो हो गया ट्वेल्व सिक्स सेवन। और रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो वो आ गया थ्री टू फोर।
अब इस क्वेश्चन में कैलाश के हिस्से की गुडविल देनी रखी थी, लेकिन पूरे फर्म की गुडविल दे रखी थी। तो जब फर्म की गुडविल पता है तो हमें कैलाश की गुडविल निकालने में जरा भी टाइम नहीं लगेगा। बस सेवेंटी फाइव थाउजेंड को उसके हिस्से से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कैलाश के हिस्से की गुडविल आ जाएगी ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब यहाँ भी वही दो एंट्री बनेंगी, लाने और बांटने की गुडविल को। तो गुडविल आएगा तो bank account debit to premium for goodwill account, और जब उस गुडविल को बांट दिया जाएगा तो premium for goodwill account debit to Vimal's capital account to Nirmal's capital account. इस इक्कीस हज़ार को थ्री इज टू फोर के रेशियो में बांटेंगे, याद रखिएगा, ना कि थ्री इज टू टू में, क्योंकि ये सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटा जाता है। पिछले क्वेश्चन में तो ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइसिंग रेशियो था, मगर इस क्वेश्चन में सेक्रीफाइसिंग रेशियो हमने बाकायदा निकाला है, तो थ्री इज टू फोर के रेशियो में बांटा जाएगा। क्लियर बच्चों? तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी कंप्लीट हो जाता है। आ, बात करें अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के दो पार्ट्स हैं, एक तो पार्ट ए है और एक पार्ट बी है। तो पार्ट ए में जो है उसमें सिंपली दो पार्टनर आपको गिवन है क्वेश्चन में, जिनका नाम बी और सी है, जिनका पुराना रेशियो थ्री इज टू है। डी आया वन फोर शेयर के लिए, प्रीमियम लाया दो हज़ार और कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो ऐसे में यही मानते हैं कि पार्टनर पुराने रेशियो में ही अपना सेक्रीफाइस करेंगे। ठीक है, नया रेशियो इस क्वेश्चन में मांगा नहीं इसलिए निकाला नहीं, निकालने को निकाल सकते हैं बिल्कुल वैसे ही जैसे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में निकाला गया था, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में निकाला गया था। आई बात समझ में बच्चों? तो अब जो है <clears throat> आप ये देखिए कि एंट्रीज़ क्या क्या बनेंगी। सिंपल वही लाने और बांटने की। तो प्रीमियम आया दो हज़ार रुपये, cash account debit to premium for goodwill account, और उस प्रीमियम को बांट दिया गया बिटवीन बी, बी एंड सी, तो दो हज़ार डेबिट हो गया, बी और सी क्रेडिट हो गए दो बारह सौ और आठ सौ से, इन देयर सेक्रीफाइसिंग रेशियो जो कि ओल्ड रेशियो के बराबर था। इसी के बी पार्ट में बी और सी जो है वो दो पुराने पार्टनर हैं। डी आया वन फोर शेयर के लिए, इस बार डी ने बताया कि वो वन सिक्स ए से लेगा और वन बाई ट्वेल्व जो है वो बी से लेगा। ये वन बाई टू नहीं, ये वन बाई ट्वेल्व है, ध्यान रखिएगा बच्चों, this is one by twelve. ठीक है बच्चों, तो ये वन बाई सिक्स ए से ले, बी से लेगा, वन बाई ट्वेल्व सी से लेगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि बी का सेक्रीफाइस हो गया वन बाई सिक्स, जिसे हम टू बाई ट्वेल्व कह सकते हैं, और सी का सेक्रीफाइस हो गया वन बाई ट्वेल्व, जिसे हम वन बाई ट्वेल्व ही रहने देंगे। इन्हें जोड़कर आप देख भी सकते हैं, थ्री बाई ट्वेल्व हो गया जो डी के शेयर के बराबर है। यानी कि ये वो टाइप है जहाँ सेक्रीफाइस क्लियरली दे रखा होता है, नया पार्टनर पुराने पार्टनर से एग्जैक्टली कितना मांग रहा है वो बता रखा है। तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ गया टू टू वन। नया रेशियो निकाला नहीं है लेकिन निकाल सकते हैं हम। ओल्ड में से सेक्रीफाइस माइनस करके बी और सी का नया शेयर आ जाएगा और डी का वर्स डिनोमिनेटर इक्वल कर लीजिएगा, नया रेशियो आ जाएगा। लेकिन मांगा नहीं इसलिए हमने निकाला भी नहीं, मांगी सिर्फ एंट्रीज हैं। तो cash to premium for goodwill, लाने प्रीमियम लाने की एंट्री, मैं कैश या बैंक कुछ भी लिख सकता था यहाँ पे। फिर प्रीमियम फॉर गुडविल को सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटा, जो इस बार ओल्ड रेशियो इक्वल नहीं है, old ratio three to two है मगर sacrificing ratio two to one है, तो चौदह सौ और सात सौ रुपये आ जाएगा बच्चों। और इस तरह से ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया, ट्वेंटी वन पूरा पूरा। ठीक है बच्चों, अब बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की, and it is one of the important question of this chapter, ध्यान रखिएगा।
इसमें आपको बी और सी दो पार्टनर्स दे रखे हैं जिनका पुराना ratio three is to one है। डी आया वन थर्ड शेयर के लिए और वो प्रीमियम फॉर गुडविल लेकर आया पंद्रह हज़ार रुपये। बी और सी ने कहा आपस में हम लोग अब इक्वली शेयर करेंगे। तीनों ने नहीं कहा, बी और सी ने कहा। तो ये वो टाइप होती है जहाँ पुराने पार्टनर का नया रेशियो दे रखा होता है। totalshare वन मानिए, वन में से नए partner शेयर हटा के रिमेनिंग शेयर निकाल लीजिए। बस रिमेनिंग शेयर को बी और सी के पुराने रेशियो मत बांटिएगा, उनके नए रेशियो में बांटिएगा जो हाफ है। तो टू बाई थ्री का half one by three, C का भी ऐसे ही वन बाई थ्री आ जाएगा, डी का तो है ही वन बाई थ्री, तो नया रेशियो आ गया one is to one is to one. अब ओल्ड रेशियो और newratio दोनों बताओ तो सेक्रीफाइस निकालना पड़ता है बच्चों। तो बी का सेक्रीफाइस आया फाइव बाई ट्वेल्व, सी का सेक्रीफाइस आया माइनस वन बाई ट्वेल्व, इसका मतलब सी तो गेन कर रहा है। अब क्योंकि सी गेन कर रहा है तो गुडविल उससे थोड़ी मिलेगी, गुडविल उससे भी ले ली जाएगी। कितनी ली जाएगी? जितना वो गेन कर रहा है इनटू फर्म की गुडविल। तो मैं आपको बता दूं बच्चों, फर्म की गुडविल कैसे निकाली जाती है। आपको नए partner की गुडविल पता है पंद्रह हज़ार, हर आदमी अपने हिस्से के बराबर गुडविल लेकर आता है, तो पूरे फर्म की गुडविल होगी पैंतालीस हज़ार। अब पैंतालीस हज़ार का एक बार बारह निकालेंगे तो तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो सी है वो तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये बी को देगा, तो बी को पंद्रह हज़ार तो मिलेंगे मिलेंगे प्रीमियम के, उसके अलावा तीन हज़ार सात सौ पचास सी से ही मिलेंगे। तो पहले एंट्री तो सेम रही, bank to premium for goodwill account. दूसरी एंट्री में प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट तो डेबिट हुआ ही हुआ, साथ साथ सी भी डेबिट हो गया तीन हज़ार सात सौ पचास से, और बी क्रेडिट हो गया अठारह सात सौ पचास से। क्योंकि बी का सेक्रीफाइस जो है वो नए partner के शेयर के बराबर प्लस सी के गेन के बराबर है। आप चेक कर सकते हैं, नया partner शेयर वन थर्ड है जिसे हम फोर बाई ट्वेल्व भी कर सकते हैं, और सी का गेन वन बाई ट्वेल्व है, तो जोड़ के देख लीजिए फाइव बाई ट्वेल्व हो गया, और बी का सेक्रीफाइस भी फाइव बाई ट्वेल्व हो गया। ये बात हमेशा याद रखिएगा, ओवरऑल गेन ओवरऑल सेक्रीफाइस के बराबर होता है। कोई भी partner अपने गेन के बराबर फर्म की गुडविल देता है और कोई भी partner अपने सेक्रीफाइस के बराबर फर्म की गुडविल लेता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की। तो बड़ा आसान सा ही क्वेश्चन है। गीता और सुनीता तो partner हैं जिनका ratio three is to two है, और जब अंकित अनीता आ गई तो नया रेशियो फाइव थ्री टू दे रखा था। अनीता प्रीमियम लाई थी पच्चीस हज़ार रुपये। अब क्योंकि नया रेशियो दे रखा है तो गीता और सुनीता का हमें सेक्रीफाइस निकालना पड़ेगा। सेक्रीफाइस निकालने के लिए ओल्ड शेयर में से न्यू शेयर माइनस कर देंगे, जिससे सेक्रीफाइस आ गया one by ten one by ten, जिसे हम sacrificing ratio one is to one कह सकते हैं। अब यहाँ पे दो ही एंट्री बन सकती हैं, एक प्रीमियम लाने की और एक प्रीमियम बांटने की। प्रीमियम लाने की एंट्री अब तो आपको याद से ही हो जाएगी बच्चों। तो bank account debit to premium for goodwill account debit, sorry to to premium for goodwill account. अब प्रीमियम बांटेंगे तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो बांटेंगे जो कि इक्वल है। तो premium for goodwill account debit to Geeta's capital account to Sunita's capital account बारह पाँच सौ बारह पाँच सौ। इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस भी खत्म हो गया बच्चों। Now come to question number चौबीस, ट्वेंटी फोर। ए और बी partner है फाइव टू थ्री के रेशियो में। उन्होंने कहा कि भाई हम सी को partner बना रहे हैं वन फिफ्थ शेयर के लिए। सी जो है वन टेंथ ए से लेगा, वन टेंथ बी से लेगा। क्वेश्चन में साफ दे रखा है। अब वन टेन वन टेन जोड़ के देख लीजिए, टू बाई टेन जो कि सी के शेयर के बराबर होता है।
इसका मतलब इन लोगों का सेक्रीफाइसिंग रेशियो इक्वल है। ठीक है बच्चों, अब इस क्वेश्चन में जो है ये देखा था कि जो सी है वो चालीस हज़ार रुपये तो कैपिटल लेकर आया और necessary amount of goodwill cash में लेकर आएगा जो पूरे साठ हज़ार फर्म की है। अब पूरे फर्म की गुडविल तो सी लेकर आएगा नहीं, सी तो सिर्फ उतनी गुडविल लेकर आएगा जितनी उसके हिस्से की है। तो सी के हिस्से की गुडविल हो गई बारह हज़ार, साठ हज़ार का वन फिफ्थ दैट इज़ बारह हज़ार। क्लियर बच्चों? तो सी के हिस्से की गुडविल हो गई आपकी बारह हज़ार। अब इस क्वेश्चन में शायद नया रेशियो मांगा गया था तो हमने निकाल लिया ओल्ड शेयर में से सेक्रीफाइस माइनस करके, तो ए का आया इक्कीस बाई चालीस, पाँच बाई आठ माइनस एक बाई दस, बी का निकालने के लिए तीन बाई आठ माइनस एक बाई दस, सी का निकालने के लिए एक बाई पाँच को बस हमने आठ बाई चालीस लिख दिया। तो नया रेशियो आ गया इक्कीस ग्यारह आठ। ठीक है बच्चों, और रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, वो है इक्वल। क्लियर बच्चों? ये तो एंट्री थी हमारी, अ, अभी एंट्री बनाई कहाँ हमने, खैर क्वेश्चन ट्वेंटी फोर की हमने तो सिर्फ नेसेसरी कैलकुलेशंस कर ली हैं, newratio निकाल लिया है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लिया है, नए partner गुडविल निकाल लिया है। एंट्री तो अब बनाएंगे अब। तो देख लीजिए बच्चों एंट्री, जब नया partner कैपिटल और प्रीमियम लेकर आया तो bank account debit to C's capital to premium for goodwill account, bank में बावन हज़ार आ गया, fifty two thousand, C's capital forty और प्रीमियम में ट्वेल्व। कैपिटल तो अपने पास ही रखेगा लेकिन प्रीमियम तो वो देने के लिए लाया है, जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट दिया जाएगा जो कि इक्वल है। तो बारह हज़ार को जब ए और बी में बांटोगे तो सिक्स सिक्स थाउजेंड दोनों का आ जाएगा। क्लियर बच्चों? तो इस तरह से हमारा question number twenty four complete हो गया एंट्रीज के साथ ही। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको दो partner दे रखे हैं, सेवन इस टू फाइव का उनका रेशियो है। इनका नाम है आदिल और भव्या। इन्होंने क्रिस को partner बनाया वन सिक्स शेयर के लिए और इसने one by twenty four Adil से मांगा, वन बाई एट भव्या से मांगा। ठीक है बच्चों, और इस क्वेश्चन में, अ, जो है ये भी बता रखा है कि नया क्रिस कितनी कैपिटल आया, कितना प्रीमियम गुडविल लेकर आया, और एक बहुत नई चीज़ दे रखी है जो अभी तक किसी क्वेश्चन में नहीं आई थी कि profit of the first year of new firm चौबीस दो लाख चालीस हज़ार है। तो इस क्वेश्चन में नया रेशियो मांगा हुआ नहीं मांगा आपको निकालना जरूर पड़ेगा, because profit of the first year of new firm जो है वो newratio में बटेगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा क्लियर कर दूँ, आदिल का सेक्रीफाइस क्लियरली गिवन है, भव्या का सेक्रीफाइस क्लियरली गिवन है, लेकिन भव्या का सेक्रीफाइस वन बाई एट है जिसे हम थ्री बाई ट्वेंटी फोर लिख सकते हैं, because ratio निकालने के लिए डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए। तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ गया three one is to three. अब रही बात आदिल का नया शेयर निकालने की, तो सात बाई बारह माइनस एक बाई चौबीस, याद रखिएगा नया शेयर निकालने के लिए सेक्रीफाइसिंग रेशियो को नहीं सेक्रीफाइस को माइनस करते हैं। भव्या का नया शेयर आ जाएगा पाँच बाई बारह माइनस तीन बाई चौबीस यानी सात बाई चौबीस, और क्रिस का नया शेयर तो है ही एक बाई छः, लेकिन हम लिख सकते हैं उसको चार बाई चौबीस। तो इस तरह से नया रेशियो आ गया तेरह सात चार। क्लियर बच्चों? अब बात करते हैं इसमें बच्चों हम अबाउट the जर्नल एंट्रीज। तो इस क्वेश्चन में आप जो है पहली एंट्री बनाएंगे क्या प्रीमियम लाने की और कैपिटल लाने की। तो एक लाख छत्तीस हज़ार तो बैंक में आ जाएगा, one lakh thirty six thousand, one lakh Krish की कैपिटल में आ जाएगा और thirty six thousand premium for goodwill account में आ जाएगा। अब प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट जो है वो डेबिट हो जाएगा और आदिल और भव्या क्रेडिट हो जाएंगे अपने सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, जो कि वन इस टू थ्री है। तो नाइन थाउजेंड आदिल के कैपिटल अकाउंट में जाएगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड भव्या के कैपिटल अकाउंट में जाएगा। अब सीधी सी बात है बच्चों कि इनका जो नया रेशियो है वो thirteen is to seven is to four है और जो नया प्रॉफिट है, profit of the first year of new firm, वो तो नए रेशियो में बटेगा, इसलिए उसको हमने बांटा नए रेशियो में। Profit and loss appropriation account debit to Adil's capital account to Bhavya's capital account to Krish capital account. तो दो चालीस को बांटा तो एक तीस, सत्तर और चालीस आ गया। और इस तरह से बच्चों हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। तो ए और बी पार्टनर दे रखे हैं थ्री इस टू टू के रेशियो में, उनका सी का हिस्सा वन फिफ्थ है। सी तीस हज़ार रुपये कैपिटल लेकर आया, दस हज़ार रुपये गुडविल लेकर आया। पुरानी गुडविल जो अभी तक किसी क्वेश्चन में नहीं दे रखी थी वो इस क्वेश्चन में दे रखी है, अपीयर कर रही है बुक्स में तीन हज़ार रुपये। नया रेशियो पार्टनर्स का दे रखा है। तो इस बात को हमेशा रखिएगा बच्चों कि जब भी नया रेशियो दे रखा हो पार्टनर्स का तो आपको क्या करना होता है, you have to find out their sacrifice. तो ए का सेक्रीफाइस वन बाय टेन, बी का sacrifice one by ten, old share minus new share, तो उससे सेक्रीफाइस आ गया one is to one, ratio sacrificing one is to one आ गया, बाकी नया sacrifice one by ten one by ten है। और प्रीमियम बांटने के लिए सेक्रीफाइसिंग रेशियो की जरूरत होती है, तो इसलिए हम वहाँ पे ध्यान रखेंगे वन इस टू वन है। और नया शेयर निकालने के लिए सेक्रीफाइस की जरूरत होती है, ये बात ध्यान रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों ये।